hello दोस्तों, welcome back on my YouTube channel. और आज के video के अंदर हम सीखने वाले हैं विचारधारा क्या है। जी हाँ, विचारधारा क्या है वो आज हम इस video के अंदर सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं इसकी डेफिनेशन पे, उसके बाद हम समझते हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, देखिए, एक खास प्रकार की सामाजिक, एक खास प्रकार की सामाजिक और राजनीतिक विचारों को, किसको, विचारों को इंगित करने वाले विचारों के समूह को क्या कहा जाता है, विचारधारा कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि जो विचार होते हैं किसी व्यक्ति के, क्या होते हैं, विचार। विचार मतलब क्या होता है, थिंकिंग, उसके सोचने का नजरिया, ठीक है, थिंकिंग बोल सकते हो आप, पॉइंट ऑफ व्यू बोल सकते हो, ठीक है, पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है, यानी कि उसके क्या विचार हैं किसी भी बात को लेकर, ठीक है, यानी कि समाज को लेकर किसी ना किसी व्यक्ति के क्या होते हैं, विचार होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं तो आपको और क्लियर होगा। एग्जाम्पल हमारा क्या, देखो उदाहरण, जैसे हमने एक व्यक्ति लिया है, वो क्या करना चाहता है, देखो देश में इस व्यक्ति का मानना है, क्या मानना है कि देश में जो है वो जातिवाद नहीं होना चाहिए, पहली बात तो ये है उसका मानना। दूसरा, वो क्या सोच रहा है कि देश में सभी लोग कैसे होने चाहिए, समान होने चाहिए। और तीसरा, सभी को क्या मिलनी चाहिए, शिक्षा मिलनी चाहिए। सभी को क्या मिलनी चाहिए, शिक्षा। तो इस व्यक्ति का ये मानना है। तो आप लोगों को समझ में आया इस व्यक्ति का क्या मानना है। इस व्यक्ति का मानना है कि देश में जातिवाद नहीं होना चाहिए, ठीक है, सभी लोग समान होने चाहिए और शिक्षा होनी चाहिए। तो ये क्या है, एक इंसान की, एक व्यक्ति की क्या है, एक व्यक्ति की ये सोच है, यानी कि एक व्यक्ति का विचार है। उसके क्या है, ये विचार है। ये किसी व्यक्ति के विचार भी हो सकते हैं, किसी संगठन के भी क्या हो सकते हैं, विचार हो सकते हैं, जैसे पार्टी के भी विचार होते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से एक और व्यक्ति हम ले लेते हैं, एक उदाहरण और, जैसे दूसरा व्यक्ति है, उसका ये मानना है कि देश में क्या होना चाहिए, निजीकरण होना चाहिए, ठीक है, और क्या है, धर्म के आधार पर लोगों को बांटा नहीं जाना चाहिए। तो ये भी क्या हो गई, एक विचारधारा हो गई, ठीक है। तो इसमें दो विचारधाराओं वाले लोग हो गए, एक व्यक्ति का कुछ और मानना है और दूसरे व्यक्ति का कुछ और मानना है, इसी को बोला जाता है विचारधारा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो डेफिनेशन बनती है वो क्या बनती है, विचारधारा किसी व्यक्ति या संगठन की वह सोच या समझ होती है जिससे वह दूसरे व्यक्ति या समाज को क्या करता है, प्रभावित करता है, ठीक है। तो विचारधारा क्या है, एंड पे आके हमको एक ही बात समझ में आती है कि विचारधारा जो है किसी व्यक्ति या संगठन की क्या होती है, एक सोच होती है। क्या होती है, एक सोच या समझ, यानी कि दुनिया को समझने का किसी का एक क्या होता है, तरीका होता है उसे समझने का, तो उसी को बोला जाता है विचारधारा। तो समझ में आया क्या है विचारधारा। I hope आप लोग को ये छोटा सा video पसंद आया होगा। अगर आपको ये छोटा सा video पसंद आ गया तो प्लीज़ आप लोग इस video को ज़रूर लाइक कर दीजिए, ठीक है, और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।